नमस्ते फ्रेंड्स, आज मेरे किचन में बनने जा रहा है बिहार की बहुत ही फेमस डिश लिट्टी। इसे मैं ट्रेडिशनल तरीके से बनाऊंगी। तो इसके लिए हमें चाहिए दो बड़े साइज़ के प्याज और इसे बारीक कट कर ले। पंद्रह से सोलह कलियां लहसुन की, उसे आप बारीक चॉप कर ले। एक बड़ा साइज़ का अदरक, चार पांच हरी मिर्च, एक बंडल धनिया के पत्ते को भी चॉप करके इसमें ऐड कर दे। अब इसमें डालें नॉर्मल नमक, काला नमक, अजवाइन, kalonji और खटास के लिए दो बड़ा नींबू का रस। अब मैं इसमें ऐड करूंगी घर का आम का achar masala और उसमें डालूंगी दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। हमें इसमें सरसों का तेल ही ऐड करना है, आप और कोई तेल इसमें ऐड ना करें क्योंकि इसी से stuffing में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। जितना हमारा मसाला बनके तैयार हुआ है उतना ही हम उसमें अब सत्तू ऐड करेंगे, तभी लिट्टी की जो stuffing है बहुत अच्छी तरह से तैयार होगी। अब मेरे सत्तू के मसाले में थोड़ा सा ड्राई लग रहा था, इसलिए मैं इसमें ऐड करूंगी दो तीन बड़ा चम्मच पानी का। अब इस stuffing को कुछ इस तरह से तैयार करना है। हमें इसे बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, कुछ इस तरह से तैयार करना है। अब मैं लूँगी चार बड़ा कटोरा आटा, उसमें डालूंगी नमक, घी चार बड़ा चम्मच और अजवाइन, और इसे डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। जब ये तीनों चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगी तब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी थोड़ा-थोड़ा करके और इसका एक सख्त आटा गूँथ लूँगी। हमें इसे नरम आटा नहीं गूँथना है, इसे सख्त आटा ही गूँथ करके तैयार करना है और बहुत स्मूथ आटा नहीं बनाना है। कुछ इस तरह से क्रैक्स रहेंगे आटे में तो लिट्टी हमारा बहुत ही अच्छा बनेगा। आप ध्यान रखें कि जब आप आटा गूँथें तो उसे तुरंत पेड़ा बनाकर इसमें stuffing भरने के लिए तैयारी कर लें, इसे रेस्ट करने के लिए ना छोड़ें। देखिए मैंने इसमें पेड़ा लिया और एक कटोरा बनाकर इसमें डाल रही हूँ सत्तू का stuffing और इसे भरकर बंद कर दूंगी। हमें कुछ इस तरह से इसे तैयार करके रेडी करना है। अब मैं सारे आटे और सत्तू को भर के इसमें तैयार कर लूँगी। मैंने यहाँ पे बनाया है अपने लिट्टी को उपले पे। देखिए मैंने सारे लिट्टी को तैयार करके अब मैं इसमें डाल दूंगी। हमें एक साथ सारा इस आंच में इसे पकाना है और जल्दी जल्दी उलट पलट करके सेकना है, नहीं तो क्योंकि आंच में बहुत तेज़ है ये जल सकता है, इसलिए हमें इसे जल्दी जल्दी उलट पलट करके सेकना है ताकि ये अच्छे से कलर आ जाए इसमें। जब आंच पूरा ठंडा हो जाए, आग पूरी ठंडी हो जाए, तब इसमें राख में हमें इसे दबा देना है।
10 से 15 मिनट के लिए। ये ही एक ट्रेडिशनल तरीका होता है litti बनाने का। हमारे यहाँ इसे राख में 15 से 20 मिनट के लिए दबाकर रख देते हैं ताकि litti अंदर से बहुत अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि उसमें कलर आ जाता है तो वो अंदर से बहुत अच्छी तरह से नहीं पक पाते, इसीलिए इसे इस तरह से दबा के 10 से 15 मिनट के लिए रख दिया जाता है। उसके बाद 15 से 20 मिनट के बाद आप एक सूती कपड़े में कुछ इस तरह से litti को डालकर इस तरह से हिला दीजिए ताकि उसकी सारी राख निकल जाए। अब देखिए मैं इसी तरह से पोंछ कर निकाल रही हूँ और litti मेरी फट गई है, मतलब बहुत अच्छी तरह से अंदर से कुक हुआ है। देखिए इस तरह से पोंछ करके साफ़ कर ले और आप इसे घी में डुबोकर सर्व करें।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.